Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ सादी सलवार। सादी सलवार की यहाँ drafting और थ्योरी हम सीखेंगे। इससे पहले भी मैंने अपने चैनल पर drafting और थ्योरी के वीडियो अपलोड किए हैं, आप जाकर वहाँ चेक कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। हम यहाँ पर मेज़रमेंट देख लेते हैं कि हमें सिंपल सलवार बनाने के लिए किन किन मेज़रमेंट की ज़रूरत पड़ेगी। तो सबसे पहले हमारी सलवार की लेंथ है, सलवार की लेंथ है फोर्टी इंच, कमर की चौड़ाई है फिफ्टीन इंच, हमारा नेफा मोड़ भाग जो ऊपर हम फोल्ड करते हैं वो मोड़ भाग या नेफा उसे बोलते हैं, इसकी जो चौड़ाई होगी वो दो इंच, हिप या आसन हमारा है पंद्रह इंच और मोहरी हमारी रहेगी छः इंच, या अगर आप मोहरी बड़ी चाहते हैं तो वो आपके अनुसार रख सकते हैं। इसके बाद यहाँ एक नोट लिख लीजिए, इस सलवार को बनाने के लिए हमें दो मीटर का कपड़ा लगेगा। सलवार की कटिंग हम चार भाग कपड़े में, देखिए मैं यहाँ ड्राफ्ट की सहायता से आपको बताती हूँ कि आपको किस तरह से कपड़े पर निशान लगाना है। तो सबसे पहले हमने यहाँ कपड़े को चार भाग में इस तरह से फोल्ड करके रखना है। लंबाई में हम कपड़े को फोल्ड करेंगे, उसके बाद हम हमारी सलवार की लंबाई पर निशान लगाएंगे। तो सलवार की लंबाई हमारी यहाँ फोर्टी इंच है, उसमें हम टू इंच मार्जिन का प्लस करेंगे। देखिए यहाँ पर हम फोर्टी टू इंच पर पूरी लंबाई पर निशान लगा देंगे। आपका जितना भी लंबाई हो सलवार की उसमें आप टू इंच प्लस कर कर यहाँ पर निशान लगा दें। इसके बाद हम कमर, हमारी कमर यहाँ पर जितने हमारे कपड़े की चौड़ाई होगी उतनी हमें कमर लेना है। यहाँ पर हम बेल्ट नहीं लगाएंगे, ये सादी सलवार है, इसमें बेल्ट नहीं लगता है। तो इसी में हम हमारा नेफा बनाएंगे, जो नाड़ी लगाने के लिए नेफा बनाते हैं हम, ऊपर का मोड़ भाग वो इसी में बनाएंगे। तो कमर की चौड़ाई में हम यहाँ पर दो इंच का इस तरह से निशान लगा देंगे और इस इसमें हम वो नेफा बनाएंगे। इसके बाद हमारा आसन का निशान लग जाता है। ये हमारी खुली भाग है, खुली भाग की साइड हम हिप का निशान लगाएंगे। तो हिप के लिए हमने यहाँ पंद्रह इंच पर निशान लगा देंगे। आप आपके मेज़रमेंट, हिप का जो भी आपका मेज़रमेंट आए उसका तीसरा भाग, हिप का तीसरा भाग, हिप का तीसरा भाग प्लस उसमें हम एक इंच कर लेंगे। हिप के तीसरे भाग में हम एक इंच जोड़कर यहाँ पर निशान लगा देंगे। तो हमने यहाँ पंद्रह इंच पर हिप का निशान लगाया है। इसके बाद हमें नीचे यहाँ जो बंद भाग है उससे हम उससे हमें मोरी की चौड़ाई का निशान लगा दें। बंद भाग की तरफ से हम छः इंच पर या फिर आपको जितनी भी मोरी की चौड़ाई चाहिए उसे लेकर निशान लगा देंगे इस तरह से चौड़ाई में। उसके बाद हमारा जो हिप का हिस्सा है हम इन दोनों निशानों को इस तरह से मिला देंगे। जो हिप का हिस्से को और मोरी की जो चौड़ाई पर हमने निशान लगाया है उसको हमें ये मिला देना है इस तरह से।
देखिए बस हमारी सादी सलवार में है यही निशान हमें लगाना है। इसके बाद मैं आपको एक पेपर कटिंग पर कट कर कर बता देती हूँ कि किस तरह से आपको कपड़े पर निशान लगाना है। सादी सलवार का एक वीडियो मैंने अपने चैनल पर अपलोड किया है, आप वहाँ जाकर भी देख सकते हैं। कि यहाँ पर मैंने एक पेपर ले लिया है, हमें कपड़े को भी इस तरह चार भाग में फोल्ड कर लेना है। हमारा यह एक बार फोल्ड हमने ये करा दो भाग, और एक बार हम इसे और फोल्ड करेंगे। इसके बाद हमारी जितनी भी हमें सलवार की लंबाई लेनी है उसमें टू इंच प्लस कर कर इस तरह से सलवार की लंबाई पर हम निशान लगा देंगे। सलवार की लंबाई पर निशान लगाने के बाद हम यहाँ पर नेफे का देखिए इस तरह से हम इसमें बेल्ट नहीं लगाएंगे, नेफा इसी में बनाएंगे। तो हम यहाँ दो इंच की चौड़ाई, ये जो हमारी चौड़ाई है वो दो इंच की चौड़ाई है, तो इस तरह दो इंच की चौड़ाई पर हम ऐसे निशान लगा देंगे। इसके बाद ये हमारी खुली भाग है, खुली भाग की तरफ हम आसन का निशान लगाएंगे। तो देखिए यहाँ से हम लंबाई लेंगे पंद्रह इंच, या जो भी आपके आसन की लंबाई है उस पर आप निशान लगा देंगे। हमने यहाँ पर आसन की लंबाई पर इस तरह से निशान लगाया। देखिए इस तरह से हम आसन की लंबाई पर निशान लगा देंगे। इसके बाद ये जो हमारी सलवार की लेंथ है तो बंद भाग की तरफ से हम मोरी का निशान लगाएंगे। देखिए ये बंद भाग है, यहाँ से हम मोरी की चौड़ाई पर निशान लगाएंगे। देखिए जैसे हमें मोरी की चौड़ाई यहाँ पर सिक्स इंच चाहिए तो हम सिक्स इंच पे इस तरह निशान लगा देंगे। इसके बाद जो हमारा हिप का निशान है और ये हमारी मोरी की चौड़ाई का निशान है, इन दोनों को हम ऐसे मिला देंगे। देखिए बस हमें इस तरह से इसको मिला देना है। ये हमारी मोरी अंदर, ये हमारी मोरी का निशान हो गया, ये हिप का निशान हो गया और ये हमारी कमर हो गई। अब हमने जैसे निशान लगाए हैं उसे हमें कट कर लेंगे। देखिए इस तरह से हमें, देखिए इस तरह से हम इन दोनों भाग को अलग कर लेंगे। इस एक हमारी सलवार का एक भाग ये और एक भाग ये, इस तरह से जब हम इसे अटैच करेंगे तो इन दोनों भागों को हम सबसे पहले अटैच कर लेंगे। देखिए मैं यहाँ पर इनको अटैच कर कर आपको बताती हूँ। इस तरह से जो ये आसन का एक भाग है इन्हें हम अटैच कर लेंगे। इसके बाद जो हमारे हमने नेफा, जो हमारा मोड़ भाग है ऊपर का, जहाँ हम देखिए मोड़ भाग को भी इस तरह से हम अटैच कर देना है और ये भाग जो हमें खुला रखना है, इसमें से हम नाड़ी अंदर डालेंगे। इसके बाद हमारी सलवार, ये हमारी मोरी का हिस्सा, इसके बाद हम इन दोनों लेग को भी जोड़ देंगे। देखिए इस तरह से हमारी जो सादी सलवार सिंपल की कटिंग और ड्राफ्टिंग, और इस तरह से मैंने आपको पेपर पर इसको कट कर कर और अटैच कर कर भी बता दिया है। इसी तरह से आपको कपड़े पर भी निशान लगाना है और इसी तरह से आपको इसकी सिलाई भी करनी है। देखिए हमारी जो पेपर कटिंग है वो भी कंप्लीट है। हमारे सिंपल सलवार की थ्योरी प्लस ड्राफ्टिंग हमने यहाँ पर कंप्लीट हो गई है। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching.